Rajasthan में बड़ा परिवर्तन, जिसका इशारा हमने बहुत पहले कर दिया, यानी कि 6-7 मार्च को ही कि राहुल कस्वां जो है वो कांग्रेस ज्वाइन करने वाले हैं। आज सुबह उन्होंने भाजपा छोड़ने का ट्वीट किया और उसके बाद कांग्रेस ज्वाइन कर ली, राहुल गांधी वाली कांग्रेस ज्वाइन कर ली। राहुल कस्वां ने कहा है कि सामंतवाद से परेशान होकर वो कांग्रेस ज्वाइन कर रहे हैं, सामंतवादी नीतियों से। अब सीधा सा उनका इशारा जो रहा है वो rajendra rathore के खिलाफ रहा है। इस कहानी के पीछे का लब्बोलुआब क्या है और राहुल कस्वां के चुरू लोकसभा क्षेत्र में उनका परिवार जो बीते करीब 34 साल से Bharatiya Janata Party में सांसदी का झंडा सर बुलंद किए हुए हैं भाजपा से कबल निशान पे, अब वो कांग्रेस वाले पंजे को किस तरह से आगे बढ़ा पाएंगे, आंकड़ों पे बात करेंगे, समीकरण पे बात करेंगे और क्या ही कहानी हुई चुरू लोकसभा क्षेत्र की, इस पे विश्लेषण करेंगे। नमस्कार, मैं प्रदीप हूं, आप thinQ360 देख रहे हैं। कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खरगे ने कहा कि राहुल कस्वां का स्वागत है क्योंकि वो सामंतवादी नीतियों के खिलाफ जो है वो कांग्रेस में शामिल हुए हैं। उन्हें संसद में मुद्दे नहीं उठाने दिए जा रहे थे, यह कहा गोविंद सिंह डोटासरा जो कि प्रदेश अध्यक्ष हैं और आजकल कांग्रेस की राजनीति में अशोक गहलोत से दो चार कदम आगे निकल गए हैं डोटासरा। फटकारा वाले अंदाज के लिए प्रसिद्ध डोटासरा जो है वो राहुल कस्वां को भाजपा में शामिल करा के अपनी कास्ट के एक और एमपी सीट को अब वो बढ़ा चुके हैं। खास करके जिस तरह से जाट जो लोकसभा सीट है वो मुस्लिम को दी जा रही थी, 2019 में रफीक मंडेलिया लड़े, उससे पहले 2009 में रफीक मंडेलिया लड़े, और अब क्या कांग्रेस राजस्थान में एक भी सीट अल्पसंख्यक वर्ग को देगी, यह एक बड़ा सवाल खड़ा हुआ है अल्पसंख्यकों में, खास करके मुसलमान को, क्योंकि राजस्थान में कांग्रेस ही एक पार्टी रही है जिसने मुस्लिमों को टिकट दिया है बीते चुनावों में, लोकसभा हो या विधानसभा हो, राष्ट्रीय पार्टियों में भाजपा ने जो है वो इस तरह की कोशिशें बंद कर दी हैं। तो अब क्या चुरू, जहां पे मुसलमानों का बड़ा प्रभुत्व है, पिछली बार भी करीब साढ़े चार लाख वोट जो है वो रफीक मंडेलिया ले गए थे, अब मुसलमान क्या करेंगे? दूसरा, सामंतवाद का आरोप लगा के राहुल कस्वां ने यहां करीब 2 लाख के आसपास राजपूत वोटर हैं इस लोकसभा क्षेत्र में और एक विधायक भी हैं समाज से, पिछली बार एक थे, उससे पहले 2 विधायक भी रहे हैं, तो उनको बिल्कुल किनारे कर दिया है। तीसरा, कांग्रेस जिसके एकमात्र विधायक मन से राहुल कस्वां के साथ हैं, जिनका नाम है रतनगढ़ वाले पूसाराम गोदारा, उनसे अदावत है ब्राह्मणों की कि ब्राह्मण समाज की उन्नीस सौ बासठ के बाद में पहली बार रतनगढ़ सीट जो है वो कब्जे से फिसल गई पूसाराम गोदारा के कारण। तो कितने वर्ग साथ आएंगे उनके इस सामंतवाद वाले डायलॉग से? जाट वोट जिनकी संख्या जो है वो अच्छी खासी है, 4 लाख प्लस जो है ये संख्या बताई जाती है पूरे लोकसभा क्षेत्र में। आधिकारिक आंकड़ा इन किसी जातियों का नहीं है, लेकिन दलित वर्ग जो है वो किस ओर जाएगा, क्योंकि यहां बसपा हर बार बेहतर परफॉर्मेंस करती रही है। यहां तक कि जब 2014 में कांग्रेस ने भी जाट के सामने जाट प्रत्याशी उतारा था नए परिसीमन के बाद में, जिसमें हनुमानगढ़ की 2 सीटें आ गई अंदर, डूंगरगढ़ अलग हो गई, तो नए परिसीमन के बाद में कांग्रेस ने पहली बार जाट प्रत्याशी राहुल कस्वां के सामने जाट प्रत्याशी प्रताप सिंह पूनिया को जब उतारा तो उनकी जमानत जब्त हो गई थी 2014 वाले चुनाव में। दूसरे नंबर पर अभिनेश महर्षि रहे थे। दलित वोट बैंक प्लस सामान्य का वोट बैंक एक तरफ आया तो अभिनेश महर्षि बेहतर परफॉर्म कर गए 2014 में, और इसीलिए 2018 में वो कांग्रेस माइंडसेट के होने के बावजूद 13 के चुनाव में वो रतनगढ़ से कांग्रेस से विधायक लड़े थे, उसके बाद में वो बसपा से चुनाव लड़े और सेकंड रहे। उसके बाद 18 वाले चुनाव से पहले टिकट कांग्रेस से मांग रहे थे, अमित शाह ने बुला के एक मीटिंग करके अभिनेश महर्षि को भाजपा का टिकट रतनगढ़ से थमा दिया। अभिनेश महर्षि वो चुनाव जीत गए। इस बार अभिनेश महर्षि हार गए हैं विधानसभा का चुनाव रतनगढ़ सीट से। यह सीट पहली बार जो है वो ब्राह्मण यहां से चुनाव नहीं जीत पाया। इसी सीट से राजकुमार रिणवा जीतते रहे। इसी सीट से पूर्व उप मुख्यमंत्री जिनका हाल ही में निधन हुआ है हरिशंकर भाभड़ा भी चुनाव जीतते रहे हैं। जयदेव इंदौरिया भी यहां से विधायक रहे हैं। तो चूरू जो लोकसभा सीट है उस पे अब स्थितियां जो है वो सीधे तौर पे अलग बन रही हैं, यानी कि कांग्रेस भी अब लगभग जो आना तय हुआ है तो सांसदी के टिकट के लिए ही हुआ होगा, और अब जाट वर्सेस जाट आमने सामने लड़ेंगे तो क्या निर्णय रहेगा? इसमें दो बड़े सवाल हैं। एक और कद्दावर नेता चूरू लोकसभा क्षेत्र के, जिनकी राजनीति हनुमानगढ़ जिले के भादरा में चलती है, नाम है बलवान पूनिया। विधानसभा चुनाव का डेटा देखें तो 2023 में हुए चुनाव में बलवान पूनिया जिस पार्टी से आते हैं उस पार्टी के 1,40,000 के आसपास वोट हैं। आठों विधानसभा क्षेत्रों में से 5 में लड़ी है वो पार्टी। बलवान पूनिया 1 लाख के आसपास वोट सिर्फ अपने भादरा विधानसभा क्षेत्र से लेकर बहुत मार्जिनल कम वोटों से वो चुनाव हारे। बलवान पूनिया क्या बागी होंगे, बड़ा सवाल है, क्योंकि बलवान पूनिया की डिमांड थी कि कांग्रेस जो है वो कम्युनिस्ट पार्टी के साथ गठबंधन करके चूरू की सीट कम्युनिस्टों को दे दे।
लिहाजा वो सीट निकाल लेंगे। अब बलवान पूनिया कि राहुल कस्वां भाजपा जिसके खिलाफ वो राजनीति करते रहे हैं, उनके ही एक भाजपा में ही सालों से, दशकों से, यानी कि बचपन से रचे बसे राहुल कस्वां कांग्रेस में आ गए हैं। तो क्या बलवान पूनिया बतौर कम्युनिस्ट नेता इस विचारधारा से आए, उस विचारधारा में आए नेता को स्वीकार करेंगे और नामांकन नहीं करेंगे? यह बड़ा सवाल है। दूसरा एक और सवाल है कि बहुजन समाज पार्टी जो कि लोकसभा चुनाव में ठीक ठाक परफॉर्म करती है, बलवान पूनिया के बारे में बता दूं, पिछली बार उन्होंने चुनाव लड़ा था 2019 वाला, भादरा के विधायक रहते हुए 25,000 के आसपास वोट उनके आए थे विधायक रहते हुए। अब विधायक नहीं रहते हुए कितने वोट पाएंगे ये अलग बात है, ठीक है। दूसरे अगर अपन मौजूदा विधायक सादुलपुर यानी कि मनोज न्यांगली की बात करें तो उनका भी एक बड़ा बेस है, दूसरी बार के विधायक हैं, 2008 में विधायक बने थे, सॉरी 2013 में विधायक बने थे और 2023 में बने हैं। मनोज न्यांगली बसपा से लोकसभा का चुनाव लड़ना ऐलान कर चुके हैं। अब दो जाट नेता अगर आमने सामने होते हैं तो रिजल्ट क्या 2014 वाला रहेगा? क्योंकि बसपा ने सामान्य वर्ग के प्रत्याशी यानी कि अभिनेश महर्षि को 2014 में टिकट दिया, अभिनेश महर्षि 3 लाख के आसपास वोट ले गए। मनोज न्यांगली जो कि विधायक हैं फिलहाल सादुलपुर से, बसपा के बड़े कद्दावर नेता हैं, वहां सादुलपुर में जब दो जाट नेता लड़े यानी कि कृष्णा पूनिया और भाजपा के नेता, तो मनोज न्यांगली वहां से सीट निकाल लाए दूसरी बार। और इस बार कृष्णा पूनिया भी मन से साथ आएंगी ये जरूरी नहीं है, क्योंकि कृष्णा पूनिया के सामने भाजपा के जो नेता चुनाव लड़ते हैं वो राहुल कस्वां के परिवार से होते हैं। उनकी मां कमला कस्वां पिछली बार चुनाव, मतलब वहां एक अलग तरह का सेगमेंट चलता है खास करके। तो पर्सनल राइवल, पार्टी पॉलिटिक्स की राइवल और कास्ट पॉलिटिक्स की राइवल, ये तीन राइवल से रिलेटेड चूरू की लोकसभा सीट बन रही है। और इस लोकसभा सीट पे एक नाम आया जयचंद का। rajendra rathore तारानगर का चुनाव क्या हारे कि जयचंद का नाम आया कि जयचंद जो है विभीषणों जयचंदों ने हराया, और राहुल कस्वां ने जो पहले बगावती तेवर दिखाए उसमें भी जयचंद का नाम आया। हमारी कुछ दिनों बाद पहले बात हुई थी एक ऐसे कांग्रेस नेता से जिनका नाम जयसिंह राठौड़ है, जो इस बार चूरू से लोकसभा का टिकट मांग रहे थे। अब उन्हें शायद नहीं मिलेगा क्योंकि राहुल कस्वां इसी शर्त पे कांग्रेस में आए हैं कि वो कांग्रेस की नीतियों को आगे बढ़ाएंगे। देखते हैं, गोविंद सिंह डोटासरा ने अश्योर किया है, अश्योर किया है, मल्लिकार्जुन खड़गे ने उनका स्वागत किया है। दिल्ली एआईसीसी में जाके ज्वाइनिंग हुई। भाजपा ने एक लंबी कतार में नेताओं की कल एंट्री करवाई थी जिसमें 44 के आसपास नेता थे, 45 के आसपास नेता थे टोटल।
अब वोट सीकर कितने नेता हैं वो बात अलग है, पूर्व सांसद रहे हैं, पूर्व मंत्री रहे हैं, तमाम चीजें हैं, लेकिन चूरू जो है उसमें अब राहुल कस्वां की अलग तरीके से एंट्री हो रही है। और इस एंट्री को चूरू के राहुल कस्वां जो है सांसद, 10 साल से सांसद है, 47 साल उनकी उम्र है और उनके सामने 42 साल के प्रत्याशी जो कि ओलंपियन हैं, 2 बार गोल्ड और 1 बार सिल्वर जीत चुके हैं, devnedra jhajharia. झाझड़िया अब अपना कैंपेन शुरू कर रहे हैं और उन्होंने जो पिन पॉइंट पकड़ा है वो है कि वो कैंपेन की शुरुआत कर रहे हैं गोगामेड़ी से। गोगामेड़ी जो गोगाजी महाराज का मंदिर है, जहां पे एक सांप्रदायिक और जातीय सौहार्द की मिसाल देखने को मिलती है कि एक पुजारी मुसलमान होता है और एक पुजारी बलाई यानी कि अनुसूचित जाति का होता है और वहां धर्म जाति से परे चीजें होती हैं। devnedra jhajharia वहां से अपनी शुरुआत करेंगे राजनीति की और पहुंचेंगे कांधल जी के मंदिर पे, यानी कि राजपूतों के बड़े, जो चूरू के बड़े वीर योद्धा रहे हैं। तो ऐसे में devnedra jhajharia की सीधी नजर जो है वो उस वोट बैंक पे है जो राहुल कस्वां से नाराज हैं, उस वोट बैंक को अपने ही पक्ष में किया जाए। devnedra jhajharia को अब वोट वो लेने हैं जो मनोज न्यांगली की जिस पे नजरें हैं। क्या devnedra jhajharia वो वोट लेने सफल होंगे? बड़ा सवाल है। इससे रिलेटेड एक और सवाल है कि यह जो कहानी पूरी बनी है, बुनी है, रची बसी अलग तरीके से बनी है, उसके जो सूत्रधार हैं rajendra rathore, क्या उन्हें राजसमंद से लोकसभा का टिकट मिलेगा? बड़ा सवाल है। क्या उन्हें जयपुर ग्रामीण दिया जाएगा? लेकिन ऐसा माना जा रहा है कि गजेंद्र सिंह शेखावत जो कि जोधपुर के सांसद हैं और जल शक्ति मंत्री हैं, मानवेंद्र सिंह जसोल अगर उनके सामने चुनाव कांग्रेस से लड़ लेते हैं तो उनकी सीट खतरे में। लिहाजा कोशिशें की जा रही हैं कि मानवेंद्र सिंह जसोल को भाजपा में लाके राजसमंद से टिकट दे दिया जाए। तो यह कई सारी चीजें जो है वो चल रही हैं। तो क्या मानवेंद्र सिंह राजनीतिक रूप से पहले बाड़मेर जिले में लड़े, उनके पिता पहले जोधपुर से लड़े, उसके बाद में चित्तौड़गढ़ गए, लंबे समय तक राज्यसभा में रहे, फिर दार्जिलिंग गए, फिर बाड़मेर आए। वो खुद पहले झालावाड़, पहले बाड़मेर जैसलमेर, फिर झालावाड़, फिर सिवाना, उससे उससे पहले बाड़मेर, यह बहुत सारा उन्होंने एक सफर तय कर लिया। तो क्या अब वो मेवाड़ में भेजे जाएंगे? बड़ा सवाल है। और मेवाड़ क्या उनका बाहें पसार के स्वागत करेगा भाजपा में? क्योंकि स्थानीय का मुद्दा बड़ा मुद्दा है। तो rajendra rathore अगर राजसमंद से टिकट पाते हैं तो भी उन पर जिम्मेदारी होगी devnedra jhajharia को चुनाव जिताने की। और अगर bjp उन्हें यह कहती है कि हमने rahul kaswan का टिकट काट दिया है, आप इस चुनाव को भाजपा के लिए जिताइए, तो भाजपा के सामने कई सारी समस्याएं नजर आती हैं। अगर अपन दो हजार तेईस में विधानसभा चुनाव हुआ, उस पर नजर देखें तो यह अगर केवल मनोज ल्यांगली को छोड़ दें तो बाकी जगह सरकारी माहौल जो है वो विजेताओं के पक्ष में रहा है। इस सीट पे अगर अपन देखें तो छह लाख पैंसठ हजार के आसपास वोट जो है वो कांग्रेस को मिलते हैं, छह लाख छियासठ हजार, और भाजपा को मिलते हैं छह लाख अठहत्तर उनासी हजार, मतलब तेरह हजार वोट भाजपा आगे हैं। लेकिन इसकी बड़ी वजह वही कम्युनिस्ट हैं कि वो एक लाख तैंतालीस हजार वोट ले जाते हैं सीपीआई और सीपीआई एम, कम्युनिस्ट मार्क्सवादी, जिसके बलवान पूनिया हैं। तो यह सारी जो स्थिति बनती है, मैं आपको 2014 वाला जिक्र कर रहा था कि दो जाट नए परिसीमन के बाद पहली बार आमने सामने हुए हैं। इससे पहले 2004 में इन्हीं राहुल कस्वां के पिता ram singh kasvan और कद्दावर जाट नेता बलराम जाखड़ चूरू की सीट पे आमने सामने हुए थे, लेकिन बलराम जाखड़ तीस हजार के आसपास वोटों से चुनाव हार गए और वो तीस हजार वोट जो है वो बसपा का प्रत्याशी ले गया था। तो बसपा और कम्युनिस्टों को भूल नहीं जाना इस सीट पे, क्योंकि ये मैंने कहा ना, ये हार्ड कोर बनाम सॉफ्ट की लड़ाई एक वीडियो में कह चुका पहले। चूरू जो है वो सर्वाधिक गर्म जिला है और सर्वाधिक ठंडा भी। अगर अपन डेमोग्राफी देखें, जियोग्राफिकल कंडीशन देखें, चूरू के तापमान की बात करें तो बीच वाला तापमान चूरू का जोनर नहीं है, और बीच वाला तापमान अगर जोनर नहीं है तो यहां उबाल देखा जाएगा राजनीति में या ठंडापन देखा जाएगा, यह वक्त बताएगा। परंतु राहुल कस्वां की एंट्री, सामंतवाद का आरोप लगाते हुए एंट्री, और Bharatiya Janata Party का जो, जैसे मैं बता रहा हूं कि एक वीडियो मैंने पहले भी कहा था कि पोस्टल बैलेट्स ने बड़ी भूमिका निभाई है चुनाव निर्धारण में। कांग्रेस जो है वो भले ही तेरह हजार वोट पीछे हैं भाजपा से, लेकिन यहां पे विधायकों की संख्या कांग्रेस की ज्यादा है। आठ विधानसभा क्षेत्र हैं, उनमें से हनुमानगढ़ जिले के एक सीट पे bjp, एक कांग्रेस है। दूसरी जो इधर सीट देखिए आप, सुजानगढ़ में कांग्रेस के मनोज कुमार हैं, सरदार शहर में अनिल शर्मा हैं कांग्रेस के, रतनगढ़ में पूसाराम गोदारा हैं। तो चार पांच विधायक जो हैं वो इस जिले में कुल छह सीटें हैं, उनमें से चार सीटों पे कांग्रेस हैं, एक सीट जो है वो हनुमानगढ़ जिले की कांग्रेस पे, मतलब आठ में से पांच विधायक कांग्रेस के हैं और भाजपा के दो ही विधायक हैं, संजीव बेनीवाल और दूसरे हरलाल सारण, एक विधायक बसपा के हैं। तो जो बड़ा वोट बैंक है तीन सवा तीन लाख का दल एससी का जो वोट बैंक है, उस वोट बैंक को कतई कम नहीं आंकना चाहिए।
2014 वाला चुनाव जिसमें प्रत्याशी प्रताप सिंह पूनिया को टिकट दिया गया था, वो तीसरे नंबर पे रहे थे। तो जाट वर्सेस जाट अगर लड़े और मामला अगर एक तरफा जाता है, क्योंकि मैं कह चुका हूं कि धर्म वाला इशू यहां पूरा फ्रेम नहीं करेगा, क्योंकि जहां कम्युनिस्ट हैं वहां धर्म जो है वो, जहां खेती नहीं है, जहां इंडस्ट्री नहीं है, जहां पर कैपिटा इनकम ज्यादा नहीं है, वहां की स्ट्रेटजी अलग होती है, पॉलिटिकल स्ट्रेटजी खास करके अलग होती है। तो उस स्ट्रेटजी में अगर आप देखें कि सरकारी लोग किसे वोट कर रहे हैं, तो भाजपा को तो नहीं किए हैं 2023 के विधानसभा चुनाव में। आप अगर तारानगर सीट पे देखें तो rajendra rathore को जो वहां के विधायक बने हैं नरेंद्र बुडानिया, जो कि चूरू के सांसद भी रह चुके हैं, उनके मुकाबले 578 वोट कम मिले हैं 2023 के विधानसभा चुनाव में। उसी तरह सरदार शहर में चार सौ उनसाठ वोटों से कांग्रेस जीती है। केवल और केवल एक सीट ऐसी है जहां सरकारी वोट कम मिले हैं और जो प्रत्याशी जीते हैं वो हैं मनोज न्यांगली, जहां उनको पोस्टल बैलेट्स कम मिले हैं, लेकिन वो चुनाव जीत गए। और वही मनोज न्यांगली दावा कर रहे हैं कि वो लोकसभा का चुनाव लड़ेंगे, बसपा से लड़ेंगे, बड़ी शिद्दत से लड़ेंगे। तो अब चूरू का जो मैप है वो त्रिकोणीय हो गया और इस त्रिकोणीय में बड़ी भूमिका निभाएगी बसपा और बड़ी भूमिका निभाएगी कम्युनिस्ट पार्टी। यह सारा जो खेल बन रहा है निश्चित तौर पे यह चूरू लोकसभा क्षेत्र को अलग जोनर में ले जाता है। ऐसे जोनर में जहां कांग्रेस जो है वो इस सीट को जीतने की कोशिश में जुटी है बीते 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 25 साल से। कांग्रेस जो है वो यहां सीट जीत नहीं पाई है बीते 25 साल से। उनका एक, एक, एक लंबा ड्रॉबैक है कांग्रेस का कि ram singh kasvan जो है वो यहां लगातार सांसद रहे, उन्नीस सौ इक्यानवे में भाजपा से टिकट पाए, उनके पिता दीपचंद कस्वां निर्दलीय एक बार विधायक रहे, फिर निर्दलीय दो बार हार गए। फिर ram singh kasvan, ram singh kasvan की पत्नी यानी कि राहुल गांधी, rahul kaswa की जो माता है वो कई बार जो है वो विधायक का चुनाव लड़ी हैं, विधायक रही हैं, जिला प्रमुख रही हैं। rahul kaswa खुद जो है वो सांसद रहे हैं। ये तमाम जो स्थितियां हैं इस लोकसभा सीट की, ये अलग तरह की स्टाइल और शैली डिपेंड करती हैं। एक और बात सबसे बड़ी बनती है कि क्या प्रभाव पड़ेगा झुंझुनू पे, जहां माइनॉरिटी का बड़ा वोट बैंक है और माइनॉरिटी 100% कांग्रेस को इसलिए देती है कि चूरू में आप माइनॉरिटी को एक लोकसभा का टिकट देते हैं। अब क्या झुंझुनू से माइनॉरिटी को टिकट देगी कांग्रेस? कांग्रेस जो आ, क्या एक जाट सांसद का टिकट बढ़ाएगी या किसी और सीट पे कम होगा? तमाम तरीके के सवाल हैं।
और इन सवालों पे जवाब जो है वो जनता देगी। चुनाव अभी निर्धारित नहीं हुए हैं। आ, माना जा रहा है कि 15 तारीख से पहले जो है वो आचार संहिता लग सकती है, यानी कि 13 मार्च को जो है वो पीएम का एक बड़ा संवाद है, उसके बाद कभी भी घोषणा हो सकती है। हालांकि सीईसी की नियुक्तियां भी अटकी हुई तमाम चीजें हैं, इन पे हम आपको लगातार अपडेट रखेंगे। लेकिन आपको क्या लगता है कि राहुल कस्वां के कांग्रेस में आने से क्या बदल जाएगा? दो बड़े नेता यानी कि हरियाणा के हिसार के बड़े लोकसभा सांसद भाजपा के, उन्होंने इस्तीफा दिया है, और राहुल कस्वां, दोनों जुड़ी हुई सीटें हैं, क्या प्रभाव पड़ेगा? हरियाणा का इस सीट पे प्रभाव है, इस सीट पे कम्युनिस्टों का प्रभाव है, इस सीट पे अनुसूचित जाति की राजनीति का प्रभाव है और इस सीट पे डेवलपमेंट की नीड है बड़ी। तो कौन चुनाव जीतेगा? बयालीस साल के devnedra jhajharia, जिन्होंने भाला फेंक के बड़े मास्टर हैं, दिव्यांग हैं और पैरा ओलंपिक के दो बार चैंपियन और एक बार रजत पदक विजेता रहे हैं। यह तमाम जो स्थिति बन रही है इसमें राहुल कस्वां या devnedra jhajharia या तीसरा कि जिस तरह से devnedra jhajharia जो है वो दो बार के स्वर्ण पदक विजेता थे, लेकिन इस बार जब वो पैरा ओलंपिक में गए तो ये माना जा रहा था कि तीन बार लगातार स्वर्ण जीतने वाले पहले भारतीय बनेंगे, लेकिन फिर श्रीलंका वाले ने लंबा फेंक दिया devnedra jhajharia से। तो जिस तरह से श्रीलंका वाले ने लंबा भाला फेंका, क्या बसपा या कम्युनिस्ट एक लंबा भाला फेंकेंगे या लंबा भाला जो है वो राहुल कस्वां फेंकेंगे? नजर बनाए रखेंगे और आपसे अपील है कि अपने कमेंट हमें जरूर बताएं, क्या विचार रखते हैं आप चुरू लोकसभा को लेके और कौन जो है वो इस सीट पे कब्जे के लिए आगे बढ़ेगा। तो 25 लोकसभा सीटों में से bjp 15 की घोषणा कर चुकी है, कांग्रेस में फिलहाल घोषणा नहीं हुई है, लेकिन ये माना जा रहा है कि चुरू लोकसभा की सीट राहुल कस्वां यानी जाट बनाम जाट मुकाबला होगा। इसके लिए कमर कस चुकी है कांग्रेस। गोविंद सिंह डोटासरा जो कि अशोक गहलोत से दो तीन कदम आगे निकल गए हैं, अब कांग्रेस की राजनीति पूर्णतः अपने हाथ में रखेंगे। तमाम बिंदुओं पर अपडेट करेंगे। आपसे अपील है कि चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो को लाइक शेयर करें। धन्यवाद।